दिल्ली असंख्य विरासत संरचनाओं वाला शहर है, जहाँ के अतीत से हर कोई ज़्यादा वाकिफ़ नहीं है, लेकिन इस शहर में एक ऐसी जगह है जिसके बारे में शायद ही कोई इतने अच्छे से जानता होगा। Ugrasen ki Baoli ऐसी जगह है जो अपने अनेक अनसुलझे राज के लिए जाना जाता है। तो आप सभी का आज के व्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। हम पहुंच चुके हैं Ugrasen ki Baoli और चलते हैं इस गेट के अंदर, क्योंकि हाँ मैं भी फर्स्ट टाइम जा रही हूँ, इसलिए मैं आपको पूरा दिखाना चाहती हूँ कि इसकी सुंदरता और देहाती आकर्षण लोगों को चौंकने पे मजबूर कर देती है। साथ ही इसकी भूतिया कहानियों के वजह से लोग यहाँ पे सबसे ज़्यादा आते हैं। तो Agrasen ki Baoli जो है एक संरक्षित स्मारक है जो भारत के दर्शनीय स्थानों में से एक है। हालांकि यह साबित करने के लिए कोई ज्ञात ऐतिहासिक रिकॉर्ड नहीं है कि इस बावड़ी का निर्माण किसने कराया था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि मूल रूप से प्रसिद्ध राजा अग्रसेन ने बनवाया था। तो साथ ही अग्रसेन और उग्रसेन नाम की में भी विवाद का विषय है। इस बावड़ी तक अगर पहुंचना जाना आपको दिल्ली मेट्रो परिवहन के लिए सबसे सुविधाजनक साधनों में से एक है। और इसका जो नियरेस्ट जो मेट्रो स्टेशन है वो बारह खम्भा रोड मेट्रो स्टेशन है और जहां से वह सिर्फ छः सौ साढ़े छः सौ मीटर की दूरी पे है, तो आप आराम से पैदल भी जा सकते हैं। तो ये बावड़ी तो न केवल जलाशय के रूप में बल्कि एक सामुदायिक स्थान के रूप में काम करने के लिए बनवाई गई थी। ऐसा माना जाता था कि उस समय की महिलाएं इस कुएं को इकट्ठा होती थी और बावली के शांत और वातावरण में उन्हें आराम करने और बाहर की भीषण गर्मी से बचाने के लिए स्थापित किया गया होगा। तो बावली की धनुषाकार जो बगल में आप कक्ष वगैरह दिख रहे हैं, इसका प्रयोग विभिन्न कार्यों और समारोह के लिए किया जाता था। अगर देखा जाए तो यहाँ देखने के लिए बहुत कुछ नहीं है, लेकिन ये एक अनूठी और अलंकृत स्थापत्य शैली से जो बना हुआ जो है ये बहुत ही खूबसूरत है। और चूँकि इसकी कहानियों की वजह से लोग बहुत आते आना चाहते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे सौ से ज़्यादा सीढ़ियाँ होगी जो आपको नीचे जल स्तर तक जो है लेके जाती है। जैसे जैसे हम नीचे की तरफ जाते हैं इसे तापमान में गिरावट देखने को मिलती है। तो बहुत ही शांत जगह लगी और जहाँ पे आप अगर शांति से जाके बैठते हैं तो कबूतरों की आवाज़ जो है आपको बहुत ज़्यादा अचंभित करेगी और बहुत अच्छा लगा यहाँ पर बैठ करके, क्योंकि बहुत सारे कबूतर जो बैठे हुए थे जो यहाँ पे झरोखे ऐसे बने हुए हैं और वो एक साथ कुछ देर के बाद यहाँ पे एक साथ में उड़ रहे थे। तो ये देखने के लिए बहुत अच्छा लगा था। और जो नीचे जलाशय है वहाँ पर पहले अभी जो पानी जमा था और पहले जो है वहाँ पे सूखा था, तो वहाँ पे भी जाने की एंट्री थी। अभी तो कुछ कारणों से वहाँ पे रास्ता बंद किया हुआ है। ऐसी अफवाह कि जलाशय का रहस्यमय काला पानी था जिसमें लोगों को उसमें कूदने और जान देने के लिए मजबूर किया जाता था। जैसे लोग सीढ़ियों से पानी की तरफ जाते थे उन्हें लगता था कि कोई अदृश्य शक्ति उन्हें अपनी तरफ खींच रही है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है, कौन सी है, ये रिसर्च से पता चलता है। लेकिन Agrasen ki Baoli जो है वो दिल्ली के शीर्ष प्रेतवाधित स्थानों में गिना जाता है।
ऊपर का दृश्य तो बहुत ही खूबसूरत था, बहुत सारे यहाँ पे पंछी थे और नीचे जो पानी देख रहे हैं वहाँ पे पहले अब जाने की भी इजाज़त थी। अभी जो वहाँ पे क्योंकि अंदर में बहुत ज़्यादा चमगादड़ भी रहते हैं यहाँ पे मैंने सुना था, इसलिए हम सोचे एक बार देखना तो बनता है इस जगह को भी, इसलिए हम आए थे। लेकिन अभी नीचे जाने की इजाज़त नहीं थी, वहाँ पे रास्ता बंद किया हुआ है। ये अपनी वास्तुकला की वजह से इतनी ज़्यादा प्रसिद्ध है कि बहुत सारी हिंदी मूवीज़ की जो यहाँ पर शूटिंग भी हुई है। यहाँ पे लोग ज़रूर आते हैं और छुट्टी वाले दिन यहाँ बहुत भीड़ होती है और साथ ही सभी आकर के कुछ देर के लिए यहाँ पे सीढ़ियों पे बैठते हैं और साथ में कबूतर वगैरह जो यहाँ पे पंक्षी बने हुए हैं उनकी फ़ोटो लेते हैं। तो हम लोग चलते हैं हम ऊपर तरफ, हम लोग काफ़ी देर यहाँ बैठ चुके थे और इसके बाद हमने काफ़ी यहाँ पे वीडियो शूट भी किया। बहुत लोग जो है ग्रुप आया हुआ था जो यहाँ पे काफ़ी अलग-अलग पोज में फ़ोटो खिंचवा रहे थे। ये देखिए जो विदेशी लोग भी हैं उन लोग भी काफ़ी इंटरेस्टेड थे और सब अलग-अलग पोज में जो है फ़ोटो यहाँ करवा रहे थे, यहाँ पे फ़ोटो शूट करवा रहे थे और सब काफ़ी खुश भी थे क्योंकि कुछ यूनिक सा चीज़ देखने के लिए है। खासकर जब लोग यहाँ आते हैं, खासकर गाइड लेके आते हैं तो वो अलग-अलग यहाँ की कहानियाँ बताते हैं। अब इन कहानी के पीछे कितनी सच्चाई है इसको पता लगाना तो बहुत ही मुश्किल है। तो यहाँ पे ऊपर से दृश्य जो है कि बहुत अच्छा लगा, खासकर यहाँ, यहाँ का मौसम है क्योंकि आसपास बड़े-बड़े पेड़ हैं और इसके बाद जो है नीचे जैसे हम नीचे जाते हैं तो बहुत अच्छा लगा यहाँ पर। तो यहाँ पे आराम से आप एक बार घूमने के लिए ज़रूर जाएं क्योंकि जो दिल्ली में हमारे पास जो इस स्थल हैं इन सब चीज़ों के बारे में हमें जानना चाहिए और इन सबों को एक बार तो कम से कम घूमना ज़रूर चाहिए। यहाँ मैं एक बात आपको और बताना चाहती हूँ कि जब हम इस दे-, बावड़ी को देखने के लिए आते हैं तो बाहर एक गली नुमा जो है एक रोड है जो आगे की तरफ जाती है, लेकिन वहाँ पे कहीं पार्किंग का कहीं पे बोर्ड लगा हुआ नहीं है। तो हम लोग भी वहाँ पे गाड़ी को पार्क करके आए थे और वहाँ पे नो पार्किंग का कहीं बोर्ड नहीं लगा हुआ, लेकिन हम लोग कुछ देर अंदर रहने के बाद में बाहर सूचना मिली कि बहुत सारे दिल्ली पुलिस वाले आए हुए हैं, उन्होंने थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हमें पेनाल्टी लगा दिया नो पार्किंग जोन की वजह से। और इस वजह से जो है मैं यही आपको सूचित करना चाहूँगी कि बाहर में कहीं पे भी ऐसा लिखा हुआ नहीं है, लेकिन जब आप गाड़ी पार्क करके अंदर घूमने के लिए जाएंगे और बाहर आने के बाद जो आपको थ्री थाउजेंड का जो चप्पत लग चुका होगा, इसलिए जब भी जाएं ऑटो से जाएं या मेट्रो से जाएं। तो मिलते हैं फिर नई जगह पे नए व्लॉग में, तब तक के लिए good bye, thank you so much for watching.